Good morning students. Welcome to science class. Today I am going to explain to you lesson number 8 that is body movements. Student, last turn में हमने इस चैप्टर के कुछ इंट्रोडक्शन पढ़ा था और आज हम इस वीडियो में कुछ टॉपिक क्लियर करेंगे, जैसे कि आपका know about bones, list the function of bones, tell about joints and explain different type of joints. आप बोन्स के बारे में, स्केल्टन के बारे में, जॉइंट्स के बारे में और जितने भी डिफरेंट टाइप के जॉइंट्स हमारी Body Movement में हेल्प करते हैं उनके बारे में इस चैप्टर में और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। स्टूडेंट, जैसे कि आप देख रहे हैं, इस पिक्चर को आप ध्यान से देखें तो इसमें डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़ हो रही हैं और डिफरेंट मूवमेंट्स हो रही हैं। तो ये जो डिफरेंट टाइप के मूवमेंट्स हैं ये हमारी बॉडी में किसकी हेल्प से होती हैं, उस टॉपिक को हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, ये आपको पिक्चर में स्केल्टन दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स। ये कोई भूत प्रेत नहीं है स्टूडेंट, ये हमारा ह्यूमन बींग्स का स्केल्टन है जो कि बोन्स से मिलकर बनता है। बोन्स क्या होती हैं स्टूडेंट्स? बोन्स जो होती हैं वो वाइट कलर का स्ट्रॉन्ग और हार्ड पीस होता है जो कि कैल्शियम से मिलकर बनता है। और बहुत सारी बोन्स जो हैं जब आपस में जुड़ जाती हैं, जॉइंट हो जाती हैं, तो इस तरह से स्केल्टन की फॉर्मेशन होती है। यानी कि स्केल्टन जो है वो कैसे बना है? बहुत सारी बोन्स जो है जब वो जॉइंट होती है तब वो एक स्केल्टन बनता है। अब न्यू बॉर्न बेबी जो होता है उसमें 300 बोन्स होती हैं और आपके एडल्ट में कितनी बोन्स होती हैं? 206 बोन्स जो हैं वो एडल्ट human body में होती हैं। ये जो स्केल्टन है ये इसके फंक्शंस क्या-क्या होते हैं? फर्स्ट आपका है they help in body movements. Body movement में स्केल्टन हेल्प करता है। सेकंड आपका है कि जो हमारी बोन मैरो होती हैं, सॉरी, जो हमारी बोन्स होती हैं उनके अंदर होता है बोन मैरो, और जो बोन मैरो होता है उसके अंदर आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स और कुछ वाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं। रेड ब्लड सेल्स जो होती हैं उससे वो हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो बोन्स होती हैं उनके अंदर बोन मैरो होता है और जो बोन मैरो होता है उसमें फ्रेश ब्लड का फॉर्मेशन होती है। इसके बाद जो हमारा स्केल्टन होता है वो हमारी बॉडी में बहुत सारे डेलिकेट वाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि आपका ब्रेन है, हार्ट है, लंग्स हैं और आपका लीवर है, इंटेस्टाइन है, बहुत आपके हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, डेलिकेट ऑर्गन्स, तो उनको प्रोटेक्ट करने का काम भी स्केल्टन का होता है। इसके अलावा जो हमारे स्केल्टन होता है वो आपका बॉडी को मूवमेंट में हेल्प करता है, आपके पोस्चर को, बॉडी के पोस्चर को सही रखने में भी हेल्प करता है। ये देखिए, ये आपके जो आप, आपको इस पिक्चर में ब्रेन और आपका हार्ट दिखाई दे रहा है, इसको भी प्रोटेक्ट करने का काम आपका किसका है, स्केल्टन का होता है। अब हम अगले टॉपिक पे आते हैं, that is human body and its movement. Human skeleton जो होता है वो 206 पीसेस ऑफ बोन्स का बन के बन, मिलके बनता है और जो बोन्स होती हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ एसोसिएट रहती हैं। किसकी हेल्प से? जॉइंट और स्यूचर की हेल्प से, यानी कि जहाँ पर वो जुड़ती हैं बोन्स उस पॉइंट को हम जॉइंट्स कहते हैं या स्यूचर्स भी कहा जाता है। जॉइंट्स जो होते हैं वो हमारे मूवमेंट में हेल्प करते हैं और हमारा जो सेल स्केलेटल सिस्टम होता है वो टू ग्रुप्स में डिवाइड है, ठीक है। फर्स्ट आपका है axial and second is appendicular. बात करते हैं हम अपने first system that is axial skeletal system की। एक्सियल स्केलेटल सिस्टम जो होता है वो हमारे स्कल, वर्टिब्रल कॉलम और chest bone से मिलकर बनता है, राइट। और ये आप देख लें, इस पिक्चर को ध्यान से देखें, आपको इसमें क्या दिखाई देगा। ये आपका skull है और ये आपका बैकबोन जो है वो ये वर्टिब्रल कॉलम का है पार्ट और ये रिब। इससे क्या बना, हमारा एक्सियल स्केलेटल सिस्टम बना। अब हम सबसे पहले बात करते हैं skull की। skull जो होता है वो आपके हेड का बोनी फ्रेमवर्क बनाता है। एट फ्लैट बोन्स होती हैं इसमें, जिनको कि हम क्रैनियम कहते हैं, और हमारे जो फेस और जो का पार्ट होता है उसमें फोर्टीन बोन्स होती हैं, जो कि आपका, जिनको कि हम क्या बोलते हैं, फेशियल बोन्स बोलते हैं, राइट। इसका काम क्या होता है, आपके skull का वर्क होता है protect the brain and sensory organs, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने next, that is vertebral column. Vertebral column जो होता है वो आपका 33 रिंग शेप बोन से मिलकर बनता है, जिसे हम वर्टिब्रा बोलते हैं। और वर्टिब्रा जो होते हैं ये स्ट्रॉन्ग, फ्लेक्सिबल और बहुत आपका जो skull का पार्ट होता है वहाँ से लेके पेल्विस तक होती हैं। जो आप बैकबोन आप देखते हैं तो वो कहाँ से कहाँ तक होती है, आपकी skull से लेके पेल्विस तक होती है, ठीक है। इसका ये हेड को बिल्कुल होल्ड करके रखता है और अपनी आपकी जो बॉडी है उसको बिल्कुल सीधा रखता है, ठीक है। इसके अलावा इसका काम क्या होता है, स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करने का काम इसका होता है और बॉडी का जो पोस्चर है उसको सीधा रखने का भी काम आपके वर्टिब्रल कॉलम का होता है, राइट। अब हम आपको, मैं आपको एक पिक्चर दिखाती हूँ जिसमें कि आपको दिखाई देगा। ये आपकी पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, ये पिक्चर हमारी है वर्टिब्रा कॉलम की। ये आपके 33 रिंग शेप बोन्स हैं, ठीक है, राइट। अब हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट chest bone की। chest bone जो है, chest bone को हम रिब केज भी कहते हैं और 12 पेयर्स ऑफ रिब्स जो होती हैं वो आपके स्पाइन से कर्व होती हुई आगे की तरफ आती हैं, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा। और ये आगे की तरफ जुड़ी रहती हैं, अटैच रहती हैं स्टर्नम से, जिसको कि आप ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं। रिब केज के अंदर लंग्स और हार्ट जो है वो इनक्लोज रहता है, यानी कि जो आपकी chest bone होती हैं, जो आपकी रिब्स होती हैं, वो प्रोटेक्ट करती हैं किसको, लंग्स और हार्ट को, और साथ ही साथ ब्रीथिंग में भी पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट आपका सेकंड है, that is appendicular skeletal system. Appendicular skeletal system जो होता है वो टू पेयर ऑफ girdle से और आपका आर्म्स और लेग की बोन से मिलकर बनता है। अब ये girdle क्या होते हैं ये भी हम देखते हैं। देखिए इस पिक्चर में आपको दो girdle दिख रहे हैं, that is first is pectoral and second is pelvic. जो आपका शोल्डर का पार्ट होता है, जो शोल्डर की बोन्स होती हैं वो बनाती हैं आपके पेक्टोरल गर्डल को, ठीक है। शोल्डर की जो बोन्स होती हैं वो किसको बनाती हैं, पेक्टोरल गर्डल को, और ये प्रोटेक्ट करते हैं आपके हार्ट और लंग्स को। साथ ही साथ ये आपकी जो बॉडी का अपर आर्म होती है उसको अटैचमेंट प्रोवाइड करती है। इसके बाद हम आते हैं सेकंड हमारा है पेल्विक गर्डल। पेल्विक गर्डल क्या करता है, पेल्विक गर्डल जो होता है ये आपका हिप्स वाले पोर्शन में होता है, ठीक है। जो हिप्स वाले पोर्शन की बोन्स जो होती हैं वो क्या बनाती हैं, आपके पेल्विक गर्डल को बनाती हैं, ठीक है। और इसका काम क्या होता है आपका, इसका काम होता है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करने का और साथ में लोअर लिम्स को आपका अटैचमेंट प्रोवाइड करता है। ये आपका पेल्विक गर्डल जो है ये काम करता है। अब हम अपना next topic that is bone of arm and bone of legs की बात करते हैं। बोन ऑफ आर्म में क्या होता है, इसमें in the upper arm there is only one bone, humerus. देखिए इस पिक्चर को ध्यान से, इसमें ये ऊपर की तरफ ह्यूमरस है, ये अपर आर्म है, और इसकी जो ये, अ, जो बोन होती है ये आपके पेक्टोरल गर्डल में फिट हो जाती है, जो कि आपके शोल्डर वाला पार्ट है उसमें फिट हो जाती है। ये नीचे की तरफ इसमें ये दो बोन्स के साथ अटैच रहती है, रेडियस और अल्ना। यानी कि आपकी जो लोअर आर्म है उसमें टू बोन्स है, रेडियस और अल्ना, और अपर आर्म आपकी ह्यूमरस है जो कि फिट हो जाती है आपके पेक्टोरल गर्डल में। अब हम बात करते हैं हमारे next that is bone of human leg की।
The bones present in the thigh, femur is the longest bone. ठीक है, आपके थाई में जो प्रेजेंट होती है femur bone, that is longest bone होती है आपकी, बॉल शेप इसका हेड होता है और ये कहाँ जाके फिट हो जाती है? पेल्विक गर्डल में। यानी कि जो अपर आर्म की बोन थी ह्यूमरस, वो तो आपकी पेक्टोरल गर्डल में फिक्स हो गई, और जो आपकी फीमर है जो आपकी आ, आपकी पेल्विक गर्डल में फिक्स हो जाती है, जो आपकी अपर लेग में होती है। ठीक है, इसी तरह से लोअर लेग में भी आपकी दो बोन्स होती हैं, टीबिया और फिबुला। इसको भी हम पिक्चर से क्लियर करते हैं। देखिए ये पिक्चर आपकी दिखाई दे रही है आपको ह्यूमन लेग। ह्यूमन लेग में आपको देखें, ये ह्यूमन लेग में आप देखें ध्यान से, इसमें जो है ये ऊपर की तरफ फीमर है और ये टीबिया और ये फिबुला लोअर लेग में है, और ये जो फीमर होती है ये पेल्विक गर्डल में फिक्स हो जाती है। अब हम बात करते हैं इस, अब हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे जॉइंट्स के बारे में कि जॉइंट्स हमारे किस तरह से हमारी Body Movement में हेल्प करते हैं और कितने टाइप के जॉइंट्स होते हैं। Thank you.